दोस्तो नमस्कार स्वावेत है आपका आज की इस वीडियो में आज आप जानेंगे कि किस व्यक्ति के लिए जरूरी है और किस के लिए नहीं जरूरी है बने रहे ये वीडियो के आखी तक और सुरू करते हैं आज की इस वीडियो को दोस्तों बहुत सारे लोगों में धाना रहती है कि कपिन ठेरपी जो है वो एक ब्लड निकालने की प्रकरिया है उस ब्लड निकालने की प्रकरिया के दोरान बहुत सारे नुकसान भी होते हैं मगर अगर आप थोड़ा सा उसको और सही डंग से जाने या सही अच्छे ट्रेनर या अच्छे एक्सपर्ट से अगर थेरपी कराते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता अब कपिंग थेरपी सबसे ज्यादा इस्तमाल करता कोन है किसको करने चाहिए और इसके बारे में हम थोड़ा सा बताते आपको कपिंग थेरपी में आपको ज्यादा तर उन लोगों के लिए अच्छी है जो लोग मस्कुलर पें से परिशान है मसल्स क्रेंप हो जाते हैं ब होता है आपको श्याटििका पेन में बहुत अच्छी रिजल्ट सेंस के इसके साथ-धर दोस्तो हीर पेंसे बहुत अच्छी रिजल्ट से सरवाइकल में बहुत अच्छी्य रिजल्ट से इन सभी परेशालियों से अगर आप जूज रहे हैं तो आपके लिए कपिंग आप ट्राइब कपइंग यूज नहीं है तो आप इसको वेड कपिंग यानि हिजामा थैरिपी या हिजामा कपिंग के को भी आप ट्राइ कर सकते हैं हिजामा जाद तरह किया जाता है जहां पर ब्लड जो जन जाते हैं ब्लड शर्कुलेशन जाकस einen की का ब्लॉटक ब्लाइब हो जातpinghouses बोलते ही जामा पॉंट भी बोलते हैं उन पर भी इसको चीया जाता है कि मोस्टली स्किन प्रोग्लम के लिए आप इस कपिंग थेरपिज का इस्तेमाल कर सकते हैं अपर हेर ग्रोथ के लिए सबसे जयादा हजामा थेरपी यूज़ की जाती है है इसके अलाबा कॉपिंग ठरपी आप नौर्मल डीटॉक्स के लिए इस तमाल कर सकते हैं है लिए धैड कपिए हैं बैंगि अब यूरीनी चाहिए गभाँ कर लाजिन बहुत में तक्रपने अब बात करते हैं वैं उसके किन व्यक्ति को अग़ें यह अगर आप कपिंग थेरपी का इस्तमान करते हैं अगर आपको Ugh Skin Disruk्सकिन इन्फेक्शन है आपकी इस में सेर ooh इस कार सब्सक्रिणत करें इसके अगर आप किसी प्रिटिकल मेडिकल कंडिशन में हैं या भूकर आए हैं तो उसके बाद भी आप कपिंग थैरपी का इस्तमाल ना करें परिगनेंट लेडी या पीरेट्स के दोरान महिलाओं को ज्यादता के दोरान काये का किछाओ दो स Bu एप अगर किसी तरह का कोई को थो ब्ले। किलिक राटी तुई के दो हैं अगर उसके डाइक करें जाने सकती हैं करने स्कुए बीमारी को ठीक करें उसके बाद यह आप अपनी कण तो कहीं भी किसी expert के द्वारा ले सकते हैं तो कुपिंग थेरपी mostly कोई भी करा सकता है किसी भी एज का मतलब है कि आप कोशिश चाह 5-6 साल की एज के बाद कपिंग थेरपी इस्तिमाल कर सकते हैं डिपेंड है कि आपकी प्रॉब्लम क्या है इसके साथ साथ जो एक्सपर्ट जिसके दुआरा आप कपिंग ठेरपी करवा रहे हैं वह एक्सपर्ट आपको क्या सजेस्ट करता है उसके करने का तरीका क्या है वो सब चीज़े माइने रखती है ऐसा नहीं कि आगर आपने कोई क्या प्रॉब्लम क्रियेट हुई है तो आप कि लिए बलेम करें ही है है वह सकता ही है आपके लिए बनी ही नहीं हो आपकी चाहिए आप कोई सिभी कपिंग कराई अप राय कुपिंग कीजिए आप वेट कपिंग कीजिए आप तीनों कपिंग method से आप करें तो आप की skin रोगों में बन जाती है और और यह मारकिंग जाथ के अगर यह मर्किंग दोस्तों हैं दोस्तों साज से दस दिन के बाद ये जो मार्किंग है जैसे आप स्क्रीन पे भी आप देख रहे हैं ये मार्किंग आपकी आपकी और आपकी स्क्रीन रिमूब हो जाती है और आपकी स्क्रीन दुबारा से वैसे ही हो जाती है जैसे आपकी स्क्रीन नॉर्मल पहने थी बेट थोड़ा सा इसको साज से दस दिन का आपको समय देना पड़ेगा आपको थोड़ा सा सब्र रखना पड़ेगा यदि आपका और भी कोई सवान है कपिंग थेरपी से रिलेटेड तो हमारे नीचे दिएगे कॉमन बॉक्स के अंदर जरूर कॉमेंट सेक्षर में जाकर आपको शेर कीजिए और अगला टॉपिक आप किस पॉइंट पर चाहते हैं कपिंग थेरपी में वह उसके लिए भी आप सैकुल लिखे लिखे ताकि में इस पर एक आपको डिटेल वीडियो जल्दी से जल्दी दो मिनते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए लाइक और शेयर और शब्सक्राइब और चैनल फिर क्योंकि आपको सही ढंग से और सही तरीके से शिखाना हमारा भी एक राइट बनता है और हमारी एक जिम्मेदारी भी बनती है चलिए में अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ता